Hello Friends, मैं आज आपको 2004 की 3 Iron ये एक romantic Korean movie explain करने वाला हूँ इस movie की IMDB rating 8 है और इतनी अच्छी rating ये movie dissolve भी करती है एक शादी शुदा औरत के साथ अलग type के affair की एक story है इस movie में जो भी main characters है इनका कोई भी dialogue नहीं है पर cinematography इतनी अच्छी है कि आपको जो भी इन characters को लग रहा है ये बताया जाता है इस movie में जो main characters है ये गभी भी बोलते नहीं पर इनके जो dialogue से है ये उनके emotions से convey हो जाते है बहुती कम dialogue और बहुती अच्छी cinematography इस movie में हमें दिखाई जाती है इस movie में जो भी scene है इन सब के symbolic milling के साथ मैं आपको इस movie का explain करूँगा तो चलिए शुरू करते है movie start होती है और हमें हमारा main character के दिखाई गया है ये एक बहुती शान सिटी में हमें दिखाई गया है बहुती कम लोग यहा रहते हैं बहुती कम traffic वेगरा होती है ये हमें अलग-अलग door पर जाकर अपने pomplets लगाता हो दिखता है ये hotels के pomplets होते है पूरे neighborhood में गुमता है और एक नए society में आचाता है उसने इस society में pomplets लगाए थे और अब वो हर door को चेक करा है इसका actual में एक plan होता है ये हर चगा जाता है और वहाँ अपने pomplets लगा कराता है जिस घर पे उसने अपने pomplets लगाया है उसका owner अगर उस घर में होगा तो वो ये निकाल कर रख देगा अगर ये pom부ET नहीं निकला होगा इसका मतलब एगर पर कोई नहीं है गर का owner कही बाहर गया है फोण और।ूल्स विगरह भी होते हैं, घर में अनदर जाता है, तो एक फोन भी चेक करता है, वहाँा पर मेसज होता हूथ है, कि हम फैमिली वेकेशन बाब बाहर गये हैं। ये घर की फैमिली का मेसज होता है, ये घर में हमें शौवर लेते हुए दिखता है वहाँ खाना बगाता है वहाँ बहुत सारी चीज़े करता है और अगर इस घर में कुछ टूटा फुटा होगा तो ये भी रिपेर कर देता है जिस घर में वो जाता है अपने कैमेरी के साथ वहाँ एक फोटो ले लेता है जिस घर में भी वो जाता है उस घर में लोग जीस तरह से रह रहे थे यानि कि जो भी काम वो कर रहे थे ये सब काम वो करता है अब मैं आपको इस कैरेक्टर के बारे में और भी बतातू ये एक free school होता है जहाँ पिसे जाना होता है वहाँ वो चला जाता है अलग-अलग शहरों में गुमता है और ये ही trick को करता रहता है जिस घर में कोई लोग नहीं रहे रहे उस घर में जाता है उनकी lifestyle जीता है ये वहाँ से कुछ भी चोरी वेगरा नहीं करता एक ही लाइफ में अलग-अलग जीजे एक्सपिरियंस करकर इसे रहना होता है जो गोर हो एक्सपिरियंस कर चुका है इसके एक memory वो फोटोज में लेता है अब नेक सीन में हमें दिखता है कि जिस घर में के रह रहा था वहाँ की family फिर सी घर आ जाती है इस family में mother, father और son होते है यहाँ mother ज़रा नाराज होती है वो vacation पर जाकर आई है पर फिर भी उसे वो vacation अच्छी नहीं लगी थी इस family जो छोटा बच्चा जोता है वो अपनी खिलोनों की gain लेकर आता है यह पहले तूट गई थी पर अब के नहीं इस रिपेर कर दिया है वो अपनी mother पर point करता है वो इसकी mother frustrated होती है तो के दी की चला दो और यह चला भी देता है यही सीन खतम हो जाता है नेक सीन में फिर से नया neighborhood में हमें के दीखता है यह बहुत ही अच्छा neighborhood होता है और बहुत ही बड़ा यह घर होता है इस घर में वो आ जाता है घर में आने के बाद देखता है कि यहाँ कोई है या नहीं और वहाँ एक औरत होती है जिस यह स्पॉर्ट नहीं कर पाता वो बहुत ही चुप चाप वहाँ बैठी हुई होती है इसके face पर किसी के मारने की निशान भी होती है यह डर कर वहाँ छुप कर एक कोने में बैठी हुई होती है फिर answering machine पर call आता है या इस औरत का husband जोता है वो answering machine पर message पेचता है वो उसे पुछता है क्या तुम अब भी मुझसे नाराज हो उसे हरी गर-गर phone वीकप करने के लिए बोल रहाता है उसे sorry भी कहता है वो कहता है मैंने तुमारे लिए बहुत कुछ किया है फिर भी तुम unsatisfied ही हो वो गुसा होकर उसे phone वीकप करने के लिए बोलता है यह घर में ही छूपी रहती है यह फिर से अपना सब जो routine होता है वो करने लग जाता है उस घर में कपड़े दोता है अगर उस घर में कुछ टुटा-फुटा होगा तो रिपेर करता है यह और अब केज जो भी सब कर रहा है यह देख रही होती है और वो कुछ भी आवाज नहीं करती और सिब आउज़र करती रहती है इसका नाम हम क्रीम रखेंगे केज होता है वो घर के काम करकर बहुत ही सैटिसफाइड उसे महसूस होता है के हमें एक प्लांट को वाटर करते हो दिखता है नेकसे में हमें क्रीम दिखाए गई है और उसके पास एक प्रेंटिंग होती है और वो भी इसी प्लांट की होती है यह प्लांट क्रीम को ही रिप्रेजन करता है और के अब उसे वाटर कर रहा है क्रीम पूरी तरह से मुर्जा चुकी है पर अब इसकी लाइफ को वो फिर से जिन्दा करेगा केकी एक खौपी होती है जिसमें वमेशा गोल्फ खेलता है के जो घर होता है इस घर में क्रीम के बहुत सारे फोटोज होते है क्रीम पहले मॉडलिंग करती थी के जब इस घर में एक वेटिंग मशीन पर ख़ड़ा होता है तो एक काम नहीं कर रहे होती क्रीम के लाइफ का बैलन्स रिपेजन करती है जब राद होती है और के सोया होता है तब इक ग्रीम दर्वाज खोलती है के ये देकर डर जाता है तो भी फोन पर और एक मैसेज आता है इस मैसेज में उसका पती बोलता है कि अभी गभी फोन पीकप करो वरना में घर आ जाओंगा यह जब फोन चल रहा होता है तो खीक कपड़े वगरा वेहनता है और फिर से नई जगा पर जाने के लिए रेडियो हो जाता है के फिर हमें हावे पर दिखा गया है इस औरत के साथ जो भी हो रहा है गलत हो रहा है इसके बारे में सोच रहा होता है थोड़ी देर बाद वो सोचता है और फिर से इसी घर में आ जाता है वो देखता है कि क्रीम शौर में है और वो रो रही है वो फिर उसे चियर अप करने के लिए थोड़ा सा म्यूजिक लगाता है थोड़ी दिर में क्रीम का हस्बन भी वहा जाता है सब दरवाजे खुले होते हैं तो इसके लिए उसे डाटता है उसे पोच्चता है कि तुम फोन क्यों नहीं आंसर कर रही थी वो अपनी बिजने स्ट्रिप पर कुछ काम नहीं कर पाता तो इसका भी ब्लेज्ड ओ कृम पर ही करता है कृम को बोलता है कि मैंने तुमें कहा था कि तुमें ऐसे कपड़े नहीं पहनने है उसे क्या पहनना चाहिए क्या नहीं इसके लिए भी उसे restrict करता है वो कहता है कि मैं कहता हूँ वो तुम क्यों नहीं करती तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हें तकलिफ दूँगा उसके पास फिर वो बैठता है वो उसे जबरदसी करने के कोशिश करता है पड़े होते हैं कि अपना निशाना अब बदल लेता है क्रीम के अगाता है और उसे बहुत बुरी तरह से इंचोर कर देता है क्रीम का हस्बंड अब ग्राउन पे गिर जाता है यह जो घर है इसमें क्रीम की बहुत सारी मॉडलिंग की फोटो जै एक शौट में हमें दिखाए प्रवार क्रीम वैसे पहली थी मोडलल की तरह थी वह तब फोटो निकाल रही थी अब वह के को देखकर वैसा ही फिर से फिल करना चाहती है इस शॉट से यह उन्होंने रिप्रिजेंट किया था और अब हमें दिखता है कि क्रीम अब के के साथ पाइक पर उसके चली जाती है वो अब उसके husband के साथ ने रहना चाती के का जो भी routine है उस routine में वो घुल में जाती है वो उसके साथ अलग-अलग नेवरोर्ज में जाकर pomple चिपका दिये और उसके साथ ही रहती है Nixon में हमें दिखता है कि के उसकी goal cue practice कर रहा होता है वो एक garden में खेल रहा होता है पर वो ball कहीं जाये ना इसलिए उसने उस ball को बान दिया होता है यह जब वो खेल रहा होता है तो ball के सामने cream आ जाती है के अपनी खेलनी की direction change करता है पर उसी direction में फिर से cream आ जाती है के फिर अपना खेलना ही बन कर देता है ये रिप्रेजेंट करता है कि जो लाइफ है जैसे तरह से वो जीता है उसके बीच में अगर क्रीम आगे फिर वो वाइलन्स की तरफ नहीं मुढने वाला अब नेक्स गर में की मार के आजाते हैं यह जो घर होता है एक फोटोग्राफर का घर होता है यहाँ क्रीम का फोटो भी होता है जैसे हमने देखा था कि के अलग अलग घरों में जाकर वहाँ की चीज़ेंगर रिपेर करता है यहाँ भी वही वह कर रहा होता है क्रीम जब उसक से हम क्रीम को देखते है वैसी वो नहीं है इसमें बहुत सारे लेयर से वो एक human being है जिस तरह से human being complicated होते है उसी तरह से वो भी है उसके husband ने उसे कहा था कि मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है पर फिर भी तुम ऐसा क्यों करती हो इतनी simple सब कुछ चीज़ें नहीं हो यह सब खाना वह उसे दे देता है यहाँ उसके लिए बहुत केर कर रहा है यह में दीखता है और फिर से जैसे मैंने आपको बताया था कि क्रीम एक प्लांड को रिप्रेजेंट करती है उसी प्लांड को के फिर से water कर रहा होता है थोड़ी दर में घर के बाहर में आजाती है उसके life का अब वो पार्ट बन चुकी है यह सीन रिप्रेजेंट करता है हमें फिर से एक नए घर में वो दिखाए गए है या एक बॉक्सर का घर होता है इस घर में वह जाते हैं ड्रिंक वगरा करते हैं म्यूजिक चलाते हैं एंजा कर रहे होते हैं जब रात क्रीम उसके लिए नूडल से घर लाती है उसे अपने हाथों से घर लाती है थोड़ी दर बाद फिर से के अपनी गोल फ्रैक्टिस करने लग जाता है इस बार वो जब गोल फ्रैक्टिस कर रहा होता है उसका बॉल रिस्टिक्टेंड नहीं रहता वो बॉल बहुत ही दूर वो इसके वज़े से एक आदमी का आक्सिडन्ट हो जाता है जिस कार में आक्सिडन्ट हुआ होता है वहाँ एक लटकी होती है जो बहुत ही इंजोर्ट हो चुकी होती है केको ये देखकर बहुत ही बुरा लगता है वो रोने लग जाता है ये सिन रिप्रेजेंट करता है कि के को लगता है कि वो सब कंट्रोल करवा रहा है पर लाइफ में कुछ चीज़े आपके हाथ में नहीं होती कंट्रोल करवाना रात में दोनों फिर से नए घर पर आ जाते है जब सुपह होती है फिर से अपना रूटीन स्टार्ट करते थे इस बार नया घर वो ढूंडते है जब वो बिल्डी में आते है और घर खोलते है तो इसे स्मेल आ रहे होती है जब ये चेक करते हैं तो वहाँ एक आदमी मरा पड़ा हुँ होता है कि यहाँ से निकल जाने वाला होता है पर क्रीम यही रुकती है यह आदमी अपने मुझे को खुन आकर मर गया होता है तो यह सब खुन वेगरा यह सब साप करते है के कॉल करकर देखता है इस आदमी के सन को यह कॉल लगता है पर यह कुछ भी नहीं बोलता जब यह दोनों इस घर में खाना खा रहे होते तो थोड़ी देर बाद इस आदमी का सन और उसके डॉटरिन लोग आ जाते है वो चेक करता है कि उसके फादर का है वो उसके फादर उसे कहीं भी नहीं मिलते वो इन दोनों को फिर घर में रुखने के लिए बोलता है और पुलिस को कॉल कर देता है पुलिस फिर हमें K और क्रीम को इंवेस्टिकेट करते हुए दिखती है के का कैमेरा उनके पास होता है वो figure out गरता है ये बहुत सारे घरो में रहा है क्रीम मेंसे ये ऐसा उसके हस्बन ने रिपोर्ट किया हता है ये पूलिस फिर उसके हस्बन को कॉल कर देते है ये पूलिस ऑफिसर जब के को धम गाता है तब के उस old man की location देते है एक्चुल में के ने इस old man को एक proper burial दिया होता है उसके घर के पास ही एक पेड की नीचे उसे गार देता है तो ये चेक करने के लिए जो आदमी जाता है वो officer के पास आकर उसे कहता है इसे बहुत ही अच्छी तरह के इससे गारा गया था उस old man का इसने इतना खयाल किया था कि ये उसका actual में सन हो क्रीम का पती उसे अपने घर लेकर आता है वो से कहता है कि मैं बहुत ही sorry हूँ तुम जब चली गई थी तो मुझे सोचने में वक्त मिला था मैं अब बदल चुका हो तुम जब गई थी तुमारे parents को मैंने बहुत सारे पैसे बेज़े है वो से अशुर करता है कि मैं आपसे अच्छे से रहूँगा मैं तुमें कभी भी हट नहीं करूँगा क्रीम अभी भी उससे response नहीं दे थी क्रीम का पदी अब चीर जाता है और डिरिक्टिव को कॉल करता है इस डिरिक्टिव को वो पैसे देता है और केक को एक सुमकसान जगा वो लेकर आते है केने क्रीम के पदी को गोल्फ बॉल से मारा था अब यही उसका पदी केके साथ कर रहा है थोड़ी देर बाद केको बजाने के लिए पुलिस ओफिसर आ जाते है तो के उस पुलिस ओफिसर पर ही जपक जाता है अब हमें के डायरेक्ली प्रिजन में दिखाय गया है उसके जो इन्मेंट्स होते हैं उनके सामने वो इमेजनरी गोल्फ खेल रहा है ऐसा प्रिटेंड करता है इसमें से एक इन्मेंट उसका इमेजनरी गोल्फ टॉल है यह चीन लेता है इसी वज़े से इन दोनों में फाइट हो जाती है और सुलिटरी में केको रख दिया जाता है जब केक को चेक करने के लिए वहाँ कार्ड आता है तो केच छुप जाता है उसे वो प्रिटेंड कर रहा होता है कि वो वहाँ एक्जिस्ट नहीं करता कार्ड को अंदर आना पड़ता है उस पर चीड गया होता है तो उसे बहुत मारता है आतमे करीम का हस्बन उसके पास आजाता है वो कहता है कि मैं सोच रहा था उसे पूछता है कि मैंने क्या गलत किया है करीम कुछ भी बोलने रही होती है वो के के साथ रहे रही थी उस पर भी वो नाराज होता है उसे फिर वो स्लैप कर देता है क्रीम भी इस पार रुकती नहीं और वो उसको भी मारती है क्रीम की केर करने वाला कोई नहीं था ये ने उसकी केर की थी और अब उससे फिर से अच्छा लगने लगा है वो उस पे अत्याचार नहीं होने दे रही वो उससे मारती है के फिर से उसने जो गार्ड को जलावा दिया था वो ही देता है गार्ड अंदर आता है और उसे बहुत मारता है नेक्स दिंग क्रीम घर पर होती है तो उसे जो भी कपड़े अच्छे लगते है वो पहनती है बाहर जाती है और पहले जो एक घर में वो गई थी उस घर में वो पहुच जाती है वो इस घर में जो रहता है वो एक आदमी वहा है वो अंदर आती है उसे कुछ भी नहीं बोलती वो कहता है कि क्या तुम्हें help कर सकता हूँ पर वो directly उसके घर में चली जाती है उसके bed पर सो जाती है इस आदमी की थोड़ी दिर बाद wife आती है तो उसे पुछते है कि ये कौन है ये आदमी कहता है कि मुझे नहीं पता उसे जाकर उठाने वाली होती है पर ये आदमी कहता है कि थोड़ी दिर इसे सोने दो क्रीम जब अपनी नीन से जाकती है तो वो directly चलने लग जाती है फिर से अपने घर आ जाती है क्रीम जो के के साथ महसूस कर रही थी उसे फिर से एक बार महसूस करना था क्रीम का पदी घर पर होता है उसे पूछता है कि तुम कहा गई थी मैं तुमें कही भी जाने के लिए मना किया था क्रीम उसे कुछ भी नहीं बोलती क्रीम जो फिर से अपनी सेल में छुप जाता है इस बार गार्ड जब उसे देखने के लिए आता है तो गार्ड के पीछे हो छिप जाता है जिस तरह से रह रहा था, इसमें वो confined था, पर अब उसे सब कुछ दिख रहा है, उसे सब कुछ knowledge आ चुका है, क्रीम खीड़की से बाहर देख रही होती है, उसका पदी उसके पास आता है, उसे कहता है, कि तुम उसके लिए wait कर रही हो, कब prison से बाहर निकलेगा, उसकी तुम रहा देख रही हो, अब क्रीम का पदी उसे कहता है, कि हम move out कर लेंगे, वो घर sale करने वाले agent को call करता है, वो क्रीम उसे उसका mobile छीन लेती है, के को चेक करने के लिए इस बार जब guard आता है, तो उसे कही भी देख नहीं पाता, कि अब इस jail से escape कर चुका है, जो police officer के को investigate कर र इसका मदलब क्या है, यह मैं आपको movie के end में बताऊंगा, हमें boxer का घर फिर दिखाये गया है, boxer और उसकी जो wife होती है, इन दोनों में जगड़ा चल रहा होता है, boxer की wife को लग रहा होता है, कि boxer का affair हो रहा है, या फिर उसे कोई घर पर है, ऐसा महसूस होता है, वो पूरे घर में चानते हैं और वहाँ कोई भी नहीं होता, इस boxer ने अपना poster घर में लगा आता है, जब वो इस poster को देखता है, तो उसकी आख वहाँ से missing होती है, इसका मदलब है कि किसी लोग को भी अपने आपको देखने नहीं दे रहा, अगर लोग उसे देखेंगे नहीं, तो उसे जोकर वो चला जाता है, इसके बाद हमें दिखता है कि वो फोटोग्राफर के अपाटमेंट में आ जाता है, फोटोग्राफर भी गोल्फ की प्रैक्टिस कर रहा होता है, इस फोटोग्राफर को अब लगता है कि उसके fat में कोई definitely है, वो अलग अलग जगा पर अपनी bad मारत है, पर वहाँ कोई भी नहीं होता, वो फिर अपनी girlfriend को call करता है, वो उसे घर में आने के लिए बोलता है, वो जब घर पर आती है, तो वे दोनों intimate होने के कोशिश करते है, तब है उन्हें लगता है कि इस घर में के है, हम देखते है कि cream की जो photo थी, वो सही से लग चुकी थी पर अब फिर से के उसे अलग-अलग जगा पर लगा देता है, cream जैसा उसके photo का जाती है, उसी तरह से उसे adjust कर देता है, फोटोग्राफर और उसकी girlfriend जब देखती है, तो वहाँ से photo missing होती है, यह दोनों फिर बहुत ही डर जाते है, cream के पदी को call आ जाता है और उसे पता चल जब रात होती है, तो cream के पदी को भी लगता है, कि उसके घर में कोई है, वो भी अपनी gold bat लेता है, और हवा में मारने लग जाता है, उसे वो कही भी नहीं मिलता, वो जब bed में सोने के लिए आता है, तो cream से कहता है, कि वो अब यहाँ आ सकता है, जब midnight होती है, तब cream उठत है, और गहन में के को ढूरने लग जाती है, वो जब एक mirror के पास आती है, तो उसे वहाँ के दिखता है, उसका husband भी उसके पास आ जाता है, पर उसे कही भी नहीं दिखता, cream को बदा है, कि के को अब कोई भी देखनी पा रहा, तो अपनी बदी को फिर से I love you कह देती है, उसक को कोई देखनी पा रहा, तो यहाँ आसानी से वो रह सकते है, अगले दिन cream बहुत सारा breakfast बनाती है, उसका पती बहुत ही खुश हो जाता है, वो जादा ही मुस्कर आ रही होती है, उसका पती उसे कम मुस्कर आने के लिए और breakfast करने के लिए बोलता है, उसका husband विर खुश हो इस बार वो यह कर चुका है, मुवी खदम होती है, और screen पर एक message आता है, इस message में कहा जाता है, कि आप dream में रह रहे हो, या reality में, यह differentiate कर पाना बहुत ही difficult है, यह यह movie खदम हो जाती है, पर के के साथ क्या हुआ था, यह आपको आप मैं explain करूँगा, director ने जिस तरह से यह story इसके अलग-अलग interpretations आप कर सकते हो, हमें के meditation करता हो दिखा है, और कैसे invisible होना है, इसके practice को कर रहा होता है, अगर हम देखे, तो इसने यह art अब master कर लिया है, वो guard को जलावा देकर, jail से भी भाग जाता है, और invisible पूरा हो जाता है, इसका second explanation है, कि जब के cards को जलावा दे रह था, हमेशा वो छिपता रहता था, जब guard ने उसे बहुत मारा था, वो सच-मुच में वहां बर चुका था, अब जिस guard ने उसे मारा था, यह trouble में आ सकते है, तो इसलिए इनने cover-up story की थी, उनने कहा था, कि के jail से फरार हो चुका है, यह जो भी सब हो रहा था, यह के की soul कर इस movie का जो third explanation है, वो हम cream के perspective से देख सकते है, movie के last में एक line आई थी और उसमें कहा गया था, कि dream में हम जी रहे हैं यह reality में, हमें पता नहीं है, यह बहुत ही hard है ना, हम फिर इसका integrate कर सकते हैं, हम life में जो भी सब चीज़े dream करती है, वो कभी कभी reality में भी आ जाती है, आइं से वो escape हो जो उसके मन में वो fix कर ले थी है, कि के हमेशा उसके साथ ही रह रह रहा है, और अपने life का balance को करना चाती है, इसलिए हो फिर से अपने पती के सांथ amends जो होती है, वो सही कर लेती है, इसी तरह से अलग-अलग explanation के साथ यह movie हमें छोड़ कर चली जाती है, बहुत ह कि यह story थी, आपको यह movie कैसी लगी, प्लीज मुझे comment section में बताना, आपको अगर कुछ movie suggestion हो, फुपी आप वहाँ बता सकते है, अगर आपको यह video अच्छा लगा है, तो प्लीज इस video को like कर दीजेगा, मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो, तो इसलिए आप subscribe भी कर दीजे यहनि कि आपको सब movies मिलती रहे है, हम फिर से मिलेंगे नए explanation की साथ, तब तक के लिए thank you और अपने आपका आप खैल रखिये